Hello friends, welcome to the channel Preet's garden. Friends, गुलाब तो सबको अच्छे लगते हैं और हर किसी को शौक़ होता है कि वो अपने गार्डन में गुलाब ज़्यादा से ज़्यादा ऐड करे, क्योंकि सबको गुलाब का फ्लावर बहुत पसंद आता है। बट जब बात English rose की आती है फ्रेंड्स, तो उसकी केयर थोड़ा देसी रोज़ से अलग होती है फ्रेंड्स, और उसको अगर थोड़ी सी एक्स्ट्रा केयर हम दे देते हैं तो ये प्लांट हमारे गार्डन में बहुत अच्छे से ग्रोथ भी करता है और बहुत अच्छे से bloom भी करता है। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको तीन ऐसी बातें बताऊंगी जिनको ध्यान में रखते हुए अगर आप अपने English rose की, ग्राफ्टेड रोज़ की केयर करते हैं तो ये प्लांट आपके गार्डन में लंबे टाइम तक बना रहेगा, क्योंकि ये परमानेंट प्लांट होता है और बहुत अच्छे से bloom भी करेगा। उससे पहले कहना चाहूँगी फ्रेंड्स कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल बटन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन साथ साथ मिलते रहें। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो बताना चाहूँगी फ्रेंड्स, जब बात English rose की या फिर ग्राफ्टेड रोज़ की आती है तो कुछ चीज़ें हमारे माइंड में क्लियर होनी चाहिए, जैसे बेसल शूट्स क्या होती हैं, सक्कर्स क्या होती हैं, ब्लाइंड शूट्स क्या होती है। जब हम इन बातों को जान लेते हैं और इनको अच्छे से अपने प्लांट पर ऑब्जर्व करते हैं तो हमारे English rose और ग्राफ्टेड रोज़ बहुत अच्छे से चलते हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट इन तीन बातों में मैंने इंक्लूड किया है वो है फ्रेंड्स सक्कर्स और बेसल शूट का डिफरेंस। तो आपको उन दोनों चीज़ों को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व करना है। सबसे पहले तो फ्रेंड्स बता दूं कि बेसल शूट्स वो होती हैं जो ग्राफ्टेड पोर्शन के ऊपर से निकलती हैं, जिनमें फ्लावरिंग होती है, और सक्कर्स वो होती हैं जो ग्राफ्टेड पोर्शन के नीचे से निकलती हैं और जिनमें फ्लावरिंग नहीं होती है। आजकल सेवन लीव्स को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन चल रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि सबको लगता है कि सेवन लीव्स सिर्फ सक्कर्स में ही आती हैं, बट ऐसा नहीं है। मेरा जो अभी मैंने आपको मिनिएचर रोज़ दिखाया था पहले, उसमें सेवन लीव्स का पैटर्न आया हुआ है, जबकि वो ब्रांच ग्राफ्टेड पोर्शन से बिल्कुल ऊपर से है। तो ज़रूरी नहीं है फ्रेंड्स कि सेवन लीव्स का पैटर्न आपको सक्कर्स में ही देखने को मिलेगा। कई बार हमारे फर्टिलाइजेशन का इम्बैलेंस हो जाता है प्लांट में, और जैसे हम नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र अगर प्लांट में ज़्यादा ऐड कर देते हैं तो उसकी वजह से हमारा प्लांट सेवन लीव्स या फिर नाइन लीव्स डेवलप करने लग जाता है, तो उस पर भी सेवन लीव्स और नाइन लीव्स का पैटर्न आ जाता है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप सेवन लीव्स अपने प्लांट पर देखें और उसको रिमूव कर दें, क्योंकि मैं ये गलती कर चुकी हूँ फ्रेंड्स। मैंने अभी जो मेरा मिनिएचर रोज़ का प्लांट मैंने आपको पहले दिखाया था, उसमें एक ब्रांच निकली थी जो बिल्कुल ग्राफ्टेड पोर्शन के एज से निकली थी और उसमें स्टार्टिंग से ही सेवन लीव्स का पैटर्न था फ्रेंड्स। मुझे लगा कि वो सक्कर्स है और उसकी वजह से मेरा प्लांट अच्छे से ग्रोथ नहीं करेगा, तो मैंने उसको तुरंत रिमूव कर दिया। बट उसके बाद फ्रेंड्स उसके बिल्कुल नीचे से एक और ब्रांच निकली थी और जब उस पर कलियां बनी तो मुझे बहुत बुरा लगा, क्योंकि मैंने अपनी एक छोटी सी मिस्टेक की वजह से अपनी एक ब्रांच को, ऐसी ब्रांच को नुकसान कर दिया जो मुझे बहुत सारे फ्लावर्स दे सकते, क्योंकि जो मिनिएचर रोज़ का प्लांट होता है उस पर एक ब्रांच में काफ़ी सारे फ्लावर्स आते हैं। तो खैर कोई बात नहीं फ्रेंड्स, गलतियां तो होती रहती हैं और गलतियों से ही हम सीखते हैं और आगे उन गलतियों को हम नहीं करते, नहीं दोहराते। तो आते हैं अपने टॉपिक पर फ्रेंड्स। आपको सेवन लीव्स का पैटर्न देखकर कोई भी ब्रांच को रिमूव नहीं करना है, आपको बिल्कुल अच्छे से ऑब्जर्व करना है, चेक करना है। उस ब्रांच को थोड़ा सा बड़ा होने दीजिए ताकि आप उसका लीफ का पैटर्न देख सकें और उसको अच्छे से ऑब्जर्व कर सकें, ताकि आपको पता लगे कि ये सकर है या फिर ये बेसल शूट है। तो सेकंड जो पॉइंट फ्रेंड्स इसमें आता है वो आता है ब्लाइंड शूट्स का। अब बेसल शूट्स और सकर्स के बारे में तो हमने जान लिया, लेकिन प्लांट में ब्लाइंड शूट्स का भी एक इशू होता है जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए। अब सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपको बता देती हूँ कि ब्लाइंड शूट्स होते क्या हैं। ब्लाइंड शूट्स वो होती हैं फ्रेंड्स जो निकलती तो हमारे प्लांट के ग्राफ्टेड पोर्शन से ही है, बट उन पर फ्लावरिंग नहीं होती है। और जहाँ तक मुझे लगता है फ्रेंड्स, मेरा जो एक्सपीरियंस है गार्डनिंग का, मुझे ये लगता है कि ये भी फर्टिलाइजेशन के इम्बैलेंस की वजह से ही होता है। क्योंकि जब भी हम नर्सरी से कोई प्लांट लेकर आते हैं फ्रेंड्स, तो हम हमारा मन होता है कि बस हम जल्दी से इसको रिपोर्ट करें और ये फ्लावरिंग शुरू कर दें। तो ऐसा नहीं हो सकता फ्रेंड्स। आप अपने प्लांट को थोड़ा सा घर में एडजस्ट होने का टाइम दीजिए। उसको जब आप लगाते हैं तो उसमें फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट तो कंपोस्ट हम लोग ऐड करते ही हैं, तो उसमें बीस से पच्चीस दिन तक आप कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र ऐड मत कीजिए, क्योंकि आपके प्लांट की जो स्टार्टिंग की न्यूट्रिशंस की रिक्वायरमेंट होती हैं वो उस सॉइल में जो हमने फर्टिलाइज़र ऐड किया है उससे बिल्कुल कंप्लीट हो जाती हैं और तब तक हमारा प्लांट बिल्कुल अच्छे से हमारे घर में एडजस्ट भी हो जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स हम उसको अच्छे से फर्टिलाइज़ करेंगे और फर्टिलाइज़ करने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले जो हम फर्टिलाइज़र देंगे उसको कंप्लीट फूड देंगे। ऐसा नहीं है कि जैसे मान लीजिए अगर हम स्टार्टिंग में उसको बनाना पील फर्टिलाइज़र दे देंगे तो बनाना पील फर्टिलाइज़र में जैसे सबको पता है कि फ्लावरिंग तो बहुत ज़्यादा होती है और होती भी है एक्चुअल में, बट बनाना पील फर्टिलाइज़र में क्या होता है कि उसमें नाइट्रोजन नहीं होता है, उसमें फॉस्फोरस और पोटेशियम होता है जो ब्लूमिंग को, फ्लावरिंग को बूस्ट करता है। बट अगर आपके प्लांट की वेजिटेटिव ग्रोथ ही अच्छी नहीं है तो वो अच्छी ब्लूमिंग कैसे करेगा। तो अपने प्लांट को आपको ऐसा फर्टिलाइज़र देना है जो उसके लिए कंप्लीट फूड हो। उसके लिए फ्रेंड्स आप उसे कंपोस्ट ही दे सकते हैं। आप एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद को एक लीटर पानी में तीन से चार दिन के लिए भिगो कर रख दीजिए और तीन से चार दिन के बाद जब वो थोड़ा सा फर्मेंट हो जाएगा तो आप उसे पाँच गुना पानी में मिक्स कर लीजिए। और इस पानी में फ्रेंड आपको दस से पंद्रह एम एल सीवीड एक्सट्रैक्ट या फिर जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होता है लिक्विड वाला, आप दस से पंद्रह एम एल वो ऐड कर दीजिए, जिससे आपके प्लांट की जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होगी वो भी कंप्लीट हो जाएगी। तो फ्रेंड जैसे अगर मान लीजिए जैसे हम गोबर की खाद का या फिर वर्मी कंपोस्ट का यूज़ करेंगे तो वर्मी कंपोस्ट और जो गोबर की खाद होती है उसमें एन पी के बहुत अच्छी मात्रा में होता है और जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हम यूज़ करेंगे उनमें काफ़ी सारे जो सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं जो हमारे प्लांट की ओवरऑल ग्रोथ के लिए रिक्वायर्ड होते हैं वो बहुत अच्छी मात्रा में होते हैं। तो ये हमारे प्लांट के लिए कंप्लीट फूड का काम करता है। सबसे पहला फर्टिलाइज़र हमें यही देना चाहिए फ्रेंड्स अपने प्लांट को, ताकि हमारा प्लांट की ओवरऑल ग्रोथ बहुत अच्छी हो। और जब आप अपने प्लांट पर देखते हैं कि आपके प्लांट में ग्रोथ अच्छी हो गई है और एक दो बड आनी शुरू हो गई है, उस टाइम आप उसको बनाना पील फर्टिलाइज़र दीजिए, मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र दीजिए, तो आपका प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ भी करेगा और बहुत अच्छे से bloom भी करेगा और आपके प्लांट में ब्लाइंड शूट्स नहीं आएंगी फ्रेंड्स, सारी जितनी भी ब्रांचेज आएंगी सब पर बहुत अच्छे से ब्लूमिंग होगी। उसके बाद फ्रेंड्स जो थर्ड टिप आती है आपको अपने English rose की केयर के लिए ध्यान में रखनी है, वो होती है फ्रेंड्स कि आपको अपने प्लांट को इंसेक्ट फ्री और पेस्ट फ्री रखना है। होता क्या है फ्रेंड, जो English rose होते हैं वो देसी रोज़ के कंपैरिजन में डिजीज़ के ज़्यादा प्रोन टू होते हैं, उनमें डिजीज़ का अटैक ज़्यादा होता है। अभी जैसे समर्स की स्टार्टिंग हुई है तो आपने देखा होगा आपके प्लांट की जो न्यू लीव्स निकल रही हैं उनमें आपको मुड़ा मुड़ा हुआ सा पैटर्न दिख रहा होगा, पत्तियां जली जली सी निकल रही होंगी। तो ये थ्रिप्स के अटैक की वजह से होता है फ्रेंड्स बेसिकली। और हमें इसको केमिकल यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि केमिकल का नुकसान ही होता है। अगर मान लीजिए हमें केमिकल की अच्छी नॉलेज नहीं है और उसका थोड़ी सी भी अगर क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है तो हम अपने प्लांट को खो देते हैं फ्रेंड्स। तो उससे अच्छा है हम ऑर्गेनिक ही यूज़ करें, क्योंकि ऑर्गेनिक ही की अगर क्वांटिटी हमसे थोड़ी कम ज़्यादा हो जाती है तो हमारे प्लांट में कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो अपने प्लांट को डिजीज़ फ्री रखने के लिए फ्रेंड्स आप एक लीटर पानी में five M L neem oil mix कर लीजिए और उसमें two M L liquid hand wash या फिर शैम्पू ऐड करके उसको अच्छे से मिक्स करके आपके अपने पूरे प्लांट पर स्प्रे कर दीजिए शाम के टाइम। और इससे क्या होगा फ्रेंड्स, इससे आपका प्लांट चाहे उस पर फंगस का अटैक हो, कोई भी पेस्ट का अटैक हो या इंसेक्ट का अटैक हो, नीम ऑयल सबसे अच्छा फंजीसाइड, पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड होता है। तो आपका प्लांट बिल्कुल डिजीज़ फ्री हो जाएगा। अगर ज़्यादा अटैक है तो आप एक दिन छोड़कर एक दिन इसका शाम के टाइम स्प्रे करिए, और अगर आपके प्लांट पर कम अटैक है तो आप वीकली एक बार कर सकते हैं। और एज ए प्रिकॉशन भी फ्रेंड्स आप इसको हर फिफ्टीन डेज़ में अपने प्लांट पर स्प्रे कर सकते हैं। इस तरह से फ्रेंड्स अगर आप अपने प्लांट की केयर करते हैं तो आपका प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ भी करेगा और बहुत अच्छी ब्लूमिंग भी करेगा।
तो फ्रेंड्स, ये थे ऐसे तीन टिप्स जिनको आप अगर फॉलो करते हैं अपनी English rose या ग्राफ्टेड रोज़ की केयर के लिए तो आप कभी नहीं कहेंगे फ्रेंड्स कि हमारे प्लांट सर्वाइव नहीं करते हैं या फिर हमारे प्लांट में ब्लूमिंग नहीं होती है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो में बढ़िया सी जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.